हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल Rohini classes में। तो आज हम क्लास सिक्स की जो है पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल CHAPTER-5 पढ़ेंगे, जो कि सोशल साइंस का पोर्शन है। इसमें हम ये देखेंगे कि भूमंडल क्या होते हैं, वायुमंडल क्या होते हैं, महाद्वीप क्या है, महासागर क्या है, कितने महाद्वीप हैं, है ना, और कौन-कौन से महासागर हैं। तो इन सब चीज़ों के बारे में आज हम डिटेल्ड वे में स्टडी करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट किया जाए। तो देखिए, जैसा कि आप पहले अध्याय में पढ़ चुके हैं कि पृथ्वी एकमात्र ऐसा ग्रह है जहाँ जीवन संभव है। क्यों? क्योंकि वहाँ क्या-क्या पाया जाता है? सबसे मेन चीज़ है जो वो ऑक्सीजन और वाटर, ये दोनों जो है वो जीवित रहने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और इंसान को रहने के लिए जो अनुकूलन है वो भी पृथ्वी पर ही अवेलेबल है। इसलिए क्या? इसलिए पृथ्वी एकमात्र ऐसा ग्रह है जहाँ पे जीवन संभव है। अब आगे बढ़ते हैं कि मानव यहाँ जीवित रह सकता है क्योंकि जीवन के लिए आवश्यक तत्व भूमि, जल, हवा पृथ्वी पर मौजूद है। फिर क्या है कि पृथ्वी की सतह ऐसी है जिसमें पर्यावरण के तीन महत्वपूर्ण घटक आपस में मिलते हैं और एक दूसरे को प्रभावित भी करते हैं। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। पृथ्वी का ठोस भाग जिस पर हम रहते हैं उसे क्या कहते हैं? भूमंडल। That means जिसमें हम सब रहते हैं उसे क्या कहते हैं? भूमंडल। भू भूमि से बना है, मंडल परत तो भूमि मंडल। और गैस की परतें जो पृथ्वी के चारों ओर घेरती हैं तो उसे क्या कहते हैं? वायुमंडल। जहाँ पे क्या क्या है? जहाँ पे ऑक्सीजन है। ऑक्सीजन कितने प्रतिशत है? Twenty one percent. Nitrogen seventy eight percent, carbon dioxide point zero three percent, ठीक है। और भी दूसरी गैसें अवेलेबल हैं। पृथ्वी के बहुत बड़े भाग पर जल पाया जाता है जिसे क्या कहा जाता है? जल मंडल। और जल में जल की सभी अवस्थाएं बर्फ, जल और जलवाष्प सम्मिलित हैं। तो देखिए, ये भी जान लेते हैं कि ग्रीक भाषा में लिथास का अर्थ होता है एटमॉस, सॉरी पत्थर, और एटमॉस का अर्थ होता है वाष्प, और हुडर का अर्थ होता है जल, बायोस का अर्थ जीवन। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। मान लीजिए एग्जाम में पूछ ही लिया जाता है कि पत्थर को ग्रीक भाषा में कहा जा, कहा जाता है तो लिथास कहा जाता है, वाष्प को क्या कहा जाता है? एटमॉस कहा जाता है, जल को क्या कहा जाता है तो ह्यूडर कहा जाता है, और जीवन को बायोस। आगे बढ़ते हैं, अब हम देखते हैं पहला पॉइंट जो कि है भूमंडल, जिसमें कि हम लोग रहते हैं। तो भूमंडल वो होता है कि पृथ्वी का जो ठोस भाग भूमंडल कहलाता है और यह भूपर्पटी की चट्टानों तथा मिट्टी की पतली परतों का बना होता है और जिसमें जीवों के लिए पोषक तत्व पाए जाते हैं। और पृथ्वी की सतह पे दो मुख्य भागों में बांटा गया है। तो कौन-कौन सा दो मुख्य भाग है? महाद्वीप और महासागरीय बेसिन। तो महा-, महाद्वीप जो है वो स्थलीय भाग है और जलाशय वाला भाग क्या है? महासागरीय बेसिन। फिर क्या है कि विश्व के सभी महासागर आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। अब अभी हम मानचित्र के थ्रू देखेंगे तो विश्व के मानचित्र में देखिए क्या सभी स्थलीय भूभाग एक दूसरे से आपस में जुड़े हुए हैं। तो देखते हैं, अभी हम बात करते हैं।
समुद्री जल का तल सभी जगह समान होता है और स्थल की ऊंचाई को समुद्र तल से मापा जाता है और जिसे शून्य माना जाता है। तो ये चीज़ ध्यान रखेंगे कि समुद्र जल के तल सभी समान होते हैं और स्थल की ऊंचाई समुद्र तल से मापा जाता है। क्यों? क्योंकि समुद्र जल का जो तल है वो समान होता है। अब ये देखिए, ये है विश्व का मैप। अब ये देखिए, ये जो ब्लू पोर्शन से दिखाया गया है तो ये जल का है, महासागर वाला पोर्शन। तो ये देखिए, एशिया के पास हिंद महासागर है, ये प्रशांत महासागर है, ये अटलांटिक महासागर है है ना। प्रशांत महासागर का पोर्शन ये है क्योंकि जो पृथ्वी है पूरी क्या है, स्फेरिकल शेप में है। ये दक्षिणी महासागर है और ये आर्कटिक महासागर। और ये जो पोर्शन दिख रहा है येलो पार्ट में, ऑरेंज पार्ट में, है ना, तो ये क्या है, ये हमारे स्थल वाले पार्ट हैं। अब ये देखिए कि जल जो है वो हर जगह एक दूसरे से मिले हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, लेकिन स्थल क्या मिले हुए हैं? आइए अब स्थलों की बात कर लें। तो ये देखिए, ये जो उत्तर अमेरिका है और ये यूरोप है, ये बिल्कुल अलग है। ये दक्षिण अमेरिका और ये अफ्रीका बिल्कुल अलग है। तो स्थल पोर्शन एक दूसरे से नहीं मिले हुए, लेकिन जल का जो पोर्शन है, महासागरिक पोर्शन है, वो सभी मिले हुए हैं एक दूसरे से, ठीक है। यहीं पे हम बात कर लेते हैं कि कौन सा जो महाद्वीप है, महाद्वीप क्या होता है, जो स्थल वाला पोर्शन है, तो कौन सा महाद्वीप सबसे बड़ा होता है? तो ये एशिया महाद्वीप जो है विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। तो विश्व का सबसे ऊंचा शिखर माउंट एवरेस्ट समुद्र तल से कितना किलोमीटर ऊंचा है? तो 8848। ये चीज़ बिल्कुल ध्यान रखेंगे और एग्जाम में भी पूछता है कि माउंट एवरेस्ट का समुद्र तल से ऊंचाई कितना है, तो 8848। और विश्व का सबसे गहरा, जो सबसे गहरा भाग है वो प्रशांत महासागर का क्या है, मैरियाना गर्त, और जिसकी गहराई 11022 मीटर है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे कि सबसे ऊंचा शिखर माउंट एवरेस्ट जिसकी समुद्र तल से ऊंचाई 8848 मीटर ऊंचा है, और विश्व का सबसे गहरा भाग कहाँ है, प्रशांत महासागर में, जो कि क्या है, मैरियाना गर्त, और जिसकी गहराई कितनी है, 11022 मीटर। तो अब ये पूछा गया, क्या आपने कभी कल्पना की है कि समुद्र की गहराई पृथ्वी के सबसे ऊंचे भाग में इतनी अधिक भी हो सकती है? बिल्कुल नहीं सोचा है, मतलब ये बहुत ज़्यादा, हमारे सोचने से भी ज़्यादा गहराई है ये। अब बात करेंगे महाद्वीप की, तो महाद्वीप क्या हो, होते हैं। अच्छा आइए उससे पहले ये बॉक्स में देख लीजिए क्या लिखा हुआ है। तो बॉक्स में ये लिखा हुआ है कि न्यूजीलैंड के एडमंड हिलेरी तथा भारत के तेंजिंग नोर्गे शेरपा 29 मई उन्नीस सौ तिरपन को पृथ्वी के सबसे ऊंचे शिखर माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले पहले व्यक्ति थे। तो कौन थे? नोर्गे शेरपा, ठीक है, और हिलेरी। और जापान के जुको ताइबे विश्व की पहली महिला थी जिसने 16 मई 1975 को एवरेस्ट पर कदम रखा। और बछेंद्री पाल भारत की पहली महिला हैं जिसने 23 मई उन्नीस सौ चौरासी को एवरेस्ट पर कदम रखा। तो ये जो है, ये इस पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि माउंट एवरेस्ट पे सबसे पहले जो है कौन चढ़ने वाला व्यक्ति है, भारत में कौन चढ़ने वाला है, तो ये चीज़ आप बिल्कुल ध्यान रखेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
तो देखिए, अब हम मैप के थ्रू जो है वो विश्व के मैप के थ्रू हम देखेंगे कि महाद्वीप कहाँ कहाँ है, कौन सा महाद्वीप सबसे बड़ा है, ठीक है, कौन सी रेखा से गुजरता है, तो ये चीज़ें आज हम देखेंगे। तो चलिए देखते हैं कि देखिए पृथ्वी पर सात सात महाद्वीप हैं, ठीक है, महाद्वीप हैं, ठीक है, और ये जो है विस्तृत जलराशि द्वारा एक दूसरे से अलग हुए हैं। देखिए जलराशियों द्वारा एक दूसरे से अलग हुए हैं। और ये महाद्वीप कौन कौन से हैं? तो देखिए ये एशिया महाद्वीप है, ये यूरोप महाद्वीप है, ये अफ्रीका महाद्वीप है, ये दक्षिण अफ्रीका महाद्वीप है और ये उत्तर उत्तर अमेरिका है, ठीक है, और अंटार्कटिका भी है, ठीक। तो ये देखिए एक ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप भी है और ये अंटार्कटिका महाद्वीप भी है। तो सात हो गए, तीन तीन छः एक सात, तो सात महाद्वीप हो गए, ठीक है। अब हम देखते हैं कि मानचित्र की सहायता से कि सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है। तो सबसे बड़ा महाद्वीप है ये एशिया महाद्वीप। तो ये पृथ्वी के कुल क्षेत्रफल का लगभग एक तिहाई भाग पे फैला हुआ है। कितने भाग पे फैला है? एक तिहाई भाग पे एशिया ही फैला हुआ है। और ये महाद्वीप जो है वो पूर्वी गोलार्ध में है। तो जैसे कि मैंने बताया कि दिशाएं, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, ये नॉर्थ है और ये साउथ। तो ये किधर भाग में फैला हुआ है? एशिया। एशिया जो है वो पूर्व पूर्वी गोलार्ध में फैला हुआ है। और देखिए इससे कौन सी रेखा होके गुजर रही है? तो ये देखिए, ये जो पोर्शन, ये वाली लाइन गई है, ये तो भूमध्य रेखा है, ये कर्क रेखा है और ये मकर रेखा। तो क्या मकर रेखा जो है वो क्रॉस कर रही है एशिया महाद्वीप को? तो बिल्कुल नहीं कर रही है। और ये भूमध्य रेखा क्रॉस कर रही है? बिल्कुल नहीं कर रही है। तो ये जो कर्क रेखा जो है एशिया महाद्वीप से होके गुजरती है। तो आइए साफ तरीके से देख लें कि ये जो कर्क रेखा है ये एशिया महाद्वीप से होके गुजरती है। और अगर आपसे पूछा जाएगा कि भूमध्य रेखा और मकर रेखा क्या होके गुजरती हैं, तो बिल्कुल नहीं होके गुजरती है, ठीक है। अब ये है कि इसके पश्चिम में यूराल पर्वत है। ये देखिए एशिया के पश्चिम में कौन सा पर्वत है? यूराल पर्वत है, जो कि क्या करता है? यूरोप को एशिया से अलग करता है। यूराल पर्वत जो है वो यूरोप को एशिया से अलग करता है। और यूरोप एवं एशिया संयुक्त भूभाग को क्या कहते हैं? यूरेशिया। क्या कहते हैं? यूरेशिया। क्यों कहते हैं यूरेशिया? यूरे से यूरोप बना है और शिया से एशिया बना है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं थोड़ा यूरोप की। तो ये रहा पिद्दू सा यूरोप। तो यूरोप क्या है? एशिया का जो है बहुत छोटा है, मतलब एशिया से तो ये बहुत छोटा है, ठीक है। और ये महाद्वीप जो है एशिया के पश्चिम में स्थित है, तो एशिया के पश्चिम में स्थित है, ठीक है। और आर्कटिक वृत्त इससे होकर गुजरता है, जो आर्कटिक वृत्त है वो इसी से होके गुजरता है। और विश्व के मानचित्र में हम देख ही रहे हैं कि इसकी स्थिति क्या है, तो क्या है? एशिया के जस्ट पश्चिम में है। अब बात करेंगे अफ्रीका महाद्वीप की। तो अफ्रीका ये रहा, ये अफ्रीका महाद्वीप रहा, ठीक है। तो अफ्रीका क्या है? एशिया के बाद विश्व का दूसरा सेकेंड लार्जेस्ट महाद्वीप है, ठीक है। तो सेकेंड नंबर पे क्या आया? अफ्रीका आया।
तो ये जो है, ये विषुवत वृत्त पर ज़ीरो डिग्री अक्षांश इस महाद्वीप के लगभग मध्य भाग से होके गुजरती है। तो आप ये ध्यान रखेंगे कि ये एकमात्र अफ्रीका ऐसा महाद्वीप है जिससे तीनों रेखाएँ होके, तीनों रेखाएँ जो है वो गुजरती है। तो ये देखिए, कर्क रेखा भी गुजर रही है, भूमध्य रेखा भी गुजर रही है और मकर रेखा भी गुजर रही है। देखिए साफ़ तरीके से दिख रहा होगा, है ना? तो विषुवत रेखा भी गुजर रही है, कर्क रेखा भी गुजर रही है और मकर रेखा भी अफ्रीका महाद्वीप से गुजर रही है। और अफ्रीका का बहुत बड़ा भाग उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, ठीक है? बहुत बड़ा भाग जो है वो उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। तो अब देखिए अफ्रीका महाद्वीप में ही है जो ये सहारा मरुस्थल दिखाई दे रहा होगा। तो ये जो है विश्व का सबसे बड़ा गर्म रेगिस्तान है। तो ये बिल्कुल ध्यान रखेंगे, सबसे बड़ा गर्म रेगिस्तान क्या है? सहारा मरुस्थल है, ठीक है? ये चीज़ ध्यान रखेंगे आप। तो ये महाद्वीप के चारों ओर समुद्र एवं महासागरों से घिरा हुआ है, ठीक है? और यह महाद्वीप जो है चारों तरफ़ समुद्र महासागरों से घिरा हुआ है। आप मानचित्र में आप लोग देख रहे होंगे इसे। और विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी, ये देखिए नील नदी जो है ये भी कहाँ है? ये भी अफ्रीका में ही है। तो अफ्रीका के मानचित्र में हम देख रहे हैं कि कर्क रेखा, मकर रेखा और विषुवत रेखा इसके किन किन भागों से होके गुजर रही है। तो देखिए जो सहारा मरुस्थल है वो कहाँ स्टेब्लिश है? वो कर्क रेखा के पास स्टेब्लिश है। अब बात करते हैं उत्तरी अमेरिका। तो उत्तरी अमेरिका कौन से नंबर पे आता है? तीसरे नंबर पे। पहले नंबर पे एशिया हुआ लार्जेस्ट में, सेकंड नंबर पे अफ्रीका हुआ और थर्ड नंबर पे नॉर्थ अमेरिका। तो नॉर्थ अमेरिका की क्या विशेषता है कि यह दक्षिण अमेरिका के एक सक्रिय स्थल से जुड़ा हुआ है। ये देखिए दक्षिण अमेरिका के एक सक्रिय स्थल से जुड़ा हुआ है, जिसे जो है पनामा जल संधि, मैं दिखाती हूँ पनामा जल संधि। तो यहाँ पे जो है ये पनामा जल संधि जो है एक दूसरे को अलग करती है। तो ये जो महाद्वीप है ये पूरा जो है उत्तरी एवं पश्चिमी गोलार्ध में स्थित है और ये महाद्वीप जो है वो तीन महासागरों से घिरा हुआ है। तो कौन-कौन से महासागर से घिरा हुआ है? एक तो ये प्रशांत महासागर हो गया, एक ये अटलांटिक महासागर हो गया और एक ये आर्कटिक महासागर हो गया। तो इन तीन महासागरों से ये जो है वो घिरा हुआ है। अब बात कर लेते हैं साउथ अमेरिका यानी कि दक्षिणी अमेरिका। तो इसका अधिकांश भाग किधर है? दक्षिणी गोलार्ध की तरफ है। और इसके पूर्व एवं पश्चिम में कौन-कौन से दो महासागर हैं? पूर्व में तो जो है पूर्व में अटलांटिक महासागर है और पश्चिम में प्रशांत महासागर। ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। मैं फिगर के थ्रू आपको इसलिए दिखा रही हूँ ताकि चीज़ें आपको जो है फिगर में ही याद हो जाएं। इसके लिए आपको ज़्यादा दिमाग यूज़ करने की ज़रूरत ना हो और जैसे ही आपको मैप याद आए तो आपको चीज़ें जो हैं वो याद आ जाए। तो देखिए नॉर्थ अमेरिका के पूर्व में कौन सा महासागर है? अटलांटिक महासागर और पश्चिम में प्रशांत महासागर है।
तो विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला, ये देखिए एंडीज पर्वत आपको लिखा हुआ दिख रहा होगा। तो जो एंडीज है, इसके उत्तर दक्षिण की ओर फैली हुई है। तो ये जो है वो सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है। और दक्षिण अमेरिका में विश्व की सबसे बड़ी नदी अमेजन नदी, ये देखिए ये अमेजन नदी, तो ये अमेजन नदी यहीं पे बहती है, कहाँ? दक्षिणी अमेरिका में। अब बात कर लेते हैं ऑस्ट्रेलिया की। तो ऑस्ट्रेलिया जो है विश्व का छोटा महाद्वीप है, जो पूरी तरह से दक्षिण, देखिए पूरी तरीके से जो है ये कहाँ है? दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। और इसके चारों तरफ महासागर आपको दिखाई दे रहे होंगे। देखिए चारों तरफ जो है वो महासागरों से, समुद्रों से घिरा हुआ है, इसलिए इसे क्या कहा जाता है? द्वीपीय महाद्वीप। क्यों द्वीपीय? द्वीपीय इस इन द सेंस कि जो महाद्वीप जो है वो पानी में बिल्कुल तैरते हुए दिखाई देते हैं। तो ये जो ऑस्ट्रेलिया आपको बिल्कुल देखिए पूरी तरीके से पानी से घिरा हुआ है, ठीक है, ऐसे और कोई नहीं होंगे। देखिए ये जो है पूरी तरीके से नहीं घिरा हुआ दिख रहा होगा, साउथ अमेरिका भी नहीं घिरा हुआ दिख रहा होगा, लेकिन जो ऑस्ट्रेलिया वो पूरे तरीके से आपको पानी में तैरता हुआ दिख रहा होगा। तो इसलिए ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को द्वीपीय महाद्वीप कहते हैं। अब बात कर लेते हैं अंटार्कटिका। तो अंटार्कटिका एक बहुत बड़ा महाद्वीप है जो कि दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है, पूरी तरीके से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है और दक्षिणी ध्रुव इस महाद्वीप के मध्य में स्थित है। चूँकि यहाँ पे जो है दक्षिणी ध्रुव क्षेत्र स्थित है, इसलिए यहाँ हमेशा मोटी बर्फ पड़ी रहती है। तो आपको मैंने बताया था पिछले चैप्टर में कि जो पोल्स होते हैं, तो पोल्स में क्या होती है, सन की रेखाएं बिल्कुल तिरछी पड़ती हैं। तो यहाँ छः महीने जो है दिन होता है, छः महीने की रात होती है। तो यहाँ पे जो है मोटी बर्फ़ की परत जमी रहती है। यहाँ किसी भी प्रकार का स्थायी मानव निवास नहीं है, क्योंकि इतनी ज़्यादा ठंड है तो वहाँ लोगों को रहने के लिए अनुकूलन वहाँ पे नहीं है। और बहुत से देशों में शोध केंद्र भी यहाँ स्थित किए गए हैं, जैसे कि भारत के भी शोध है यहाँ पे। कौन कौन से? मैत्री और दक्षिणी गंगोत्री, दक्षिण गंगोत्री। तो ये दोनों शोध केंद्र जो है वो भारत के हैं, जो जो कहाँ स्टेब्लिश हैं? अंटार्कटिका में। अब थोड़ा बात कर लेते हैं जलमंडल की। तो ये जो आपको नीले कलर का पोर्शन दिख रहा होगा तो ये जलमंडल है। तो इसे जो पृथ्वी को है जो नीला ग्रह क्यों कहा जाता है? क्यों? क्योंकि पृथ्वी के इकहत्तर परसेंट भाग पे जल है। देखिए आपको बहुत ज़्यादा पोर्शन में जो है जल दिखाई दे रहा होगा। तो जो है उनतीस प्रतिशत भाग जो है वो पृथ्वी का जो स्थल है और इकहत्तर परसेंट जल है, तो इसलिए इसे नीला ग्रह कहा जाता है। और जलमंडल में जल के सभी रूप है। जैसे देखिए यहाँ पे जो अंटार्कटिका महाद्वीप देखा, यहाँ तो बर्फ़ की मोटी परत होती है, ठीक है। और क्या हुआ कि जो पृथ्वी पर पाए जाने वाले जल का संतानवे प्रतिशत से अधिक भाग क्या कहाँ पाया जाता है? महासागरों में। और वो भी इतना खारा होता है, दैट मीन्स कि पीने योग्य नहीं होता, क्योंकि खारा पानी जो है वो आप पी नहीं सकते।
तो जल की तीनों अवस्थाएँ क्यों कहा गया है? क्योंकि देखिए यहाँ पे जलवाष्प भी पाया जाएगा, बर्फ़ भी पाई जाएगी और जल भी पाया जाएगा, इसलिए जो जल की तीनों अवस्थाएँ यहाँ पे इस्टेब्लिश होती हैं। तो मानचित्र के थ्रू तो हमने देख लिया, आइए हम देख लेते हैं लिखा भी क्या हुआ है। तो पृथ्वी पर सात महाद्वीप हैं, ठीक है, और विस्तृत जल राशि के द्वारा एक दूसरे से अलग हैं। और ये महाद्वीप कौन कौन से हैं? एशिया, यूरोप, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका। और एशिया जो है विश्व का सबसे बड़ा उप महाद्वीप है। और पृथ्वी के कुल कितने क्षेत्रफल पर है? एक तिहाई भाग पर फैला हुआ है। किधर है? पूर्वी गोलार्ध में है, ठीक है। और कर्क रेखा से होकर जो है ये महाद्वीप होकर गुजरती है कर्क रेखा से। और एशिया के पश्चिम में यूराल पर्वत है, इधर पश्चिम साइड में यूराल पर्वत है, जैसे कि मैंने आपको फिगर में दिखाया था। तो जो एशिया को और यूरोप को अलग करता है और इन दोनों के संयुक्त भाग को क्या कहते हैं? यूरेशिया। अब बात कर लेते हैं यूरोप के बारे में। तो यूरोप जो है एशिया का बहुत छोटा भाग है, है ना, और यह महाद्वीप एशिया के पश्चिम में स्थित है और आर्कटिक वृत्त इससे होकर गुजरता है और यह तीन तरफ से जल से घिरा हुआ है। तो मानचित्र पे हम देख ही चुके हैं। और अफ्रीका एशिया के बाद विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है और विषुवत वृत्त या जीरो डिग्री अक्षांश इस महाद्वीप के लगभग मध्य भाग से होकर गुजरती है। तो ये आप मैंने बताया है कि अफ्रीका महाद्वीप ही ऐसा महाद्वीप है जहाँ से तीनों रेखाएं होकर गुजरती हैं, विषुवत रेखा, कर्क रेखा, मकर रेखा, तीनों रेखाएँ होकर गुजरती हैं। और अफ्रीका का बहुत बड़ा भाग उत्तरी गोलार्ध में स्थित है और यहाँ से होके देखिए कर्क रेखा, विषुवत रेखा, मकर रेखा, तीनों रेखाएँ गुजरती हैं। और यहाँ पे पाया जाता है सहारा मरुस्थल, जो कि विश्व का सबसे बड़ा गर्म रेगिस्तान है, जो कि कहाँ स्टेब्लिश है? वो है अफ्रीका में स्थित। यह महाद्वीप चारों तरफ से समुद्रों एवं महासागरों से घिरा हुआ है। तो देखिए विश्व की सबसे लंबी नदी भी अफ्रीका में ही है। तो अफ्रीका में क्या क्या हो गया? विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान सहारा, सबसे बड़ी नदी नील नदी, और तीनों विषुवत रेखाएँ जो हैं वो तीनों जो रेखाएँ हैं विषुवत रेखा, कर्क रेखा, मकर रेखा, ये भी यहीं से गुजरती है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। अब बात करते हैं उत्तरी अमेरिका की। तो विश्व का तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप और यह दक्षिणी अमेरिका से एक सक्रिय स्थल से जुड़ा है, जिसे क्या कहते हैं? पनामा जल संधि। तो ये देखिए आपको ये सकरा स्थल दिख रहा होगा, तो यही है पनामा स्थल, जो दो बड़े स्थलीय भागों को एक दूसरे से जोड़ता है। तो उसी को क्या कहते हैं? स्थल संधि। स्थल मतलब स्थल और संधि मतलब जोड़ना, तो दो स्थलों को जोड़ना। तो जल संधि क्या होता है कि पानी का सकरा भाग होता है जो दो बड़ी जलराशि जैसे समुद्र तथा महासागरों को एक दूसरे से जोड़ता है। तो ये देखिए भारत, भारत से श्रीलंका और ये जो है ये जल संधि है। तो ये एक दूसरे को जोड़ रहे हैं एक दूसरे से। तो भारत और श्रीलंका के बीच जल संधि का नाम बताइए। तो क्या है जल संधि का नाम है? पाक स्ट्रेट। तो पाक जल संधि नाम है। ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। तो यह महाद्वीप पूरी तरीके से उत्तर एवं पश्चिमी गोलार्ध में स्थित है और यह महाद्वीप तीन महासागरों से घिरा है, ठीक है। तो ये बात करेंगे कि किससे किससे घिरा है। तो देखिए मैंने बताया था आपको मैप के थ्रू कि प्रशांत महासागर और अंटार्कटिक महासागर, सॉरी, अटलांटिक महासागर, आर्कटिक महासागर नहीं। तो प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर और ऊपर के आर्कटिक महासागर से घिरा हुआ है। अब बात करेंगे दक्षिणी अमेरिका के बारे में। तो दक्षिणी अमेरिका का अधिकांश भाग किधर है? दक्षिणी गोलार्ध की स्थित है, इसलिए तो इसका नाम दक्षिणी अमेरिका पड़ा। और इसके पूर्व एवं पश्चिम में कौन से दो महासागर हैं? तो देखिए पूर्व साइड में अटलांटिक महासागर है और पश्चिम साइड में प्रशांत महासागर है। तो विश्व की सबसे बड़ी श्रृंखला, पर्वत श्रृंखला जो है एंडीज, वो यहीं पे स्टेब्लिश है और इसके उत्तर दक्षिण की ओर फैली हुई है। तो दक्षिण अमेरिका में सबसे बड़ी नदी भी अमेज़न जो है यहीं बहती है। अब बात कर लेते हैं ऑस्ट्रेलिया की। तो ऑस्ट्रेलिया जो है सबसे छोटा महाद्वीप है जो पूरी तरीके से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है और इसके चारों तरफ महासागर और समुद्र होते हैं, तो इसीलिए इसे द्वीपीय महाद्वीप कहा जाता है। अब बात कर लेते हैं अंटार्कटिका। तो यह एक बहुत बड़ा महाद्वीप है जो कि दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है और दक्षिणी ध्रुव इस महाद्वीप के मध्य में स्थित है। चूँकि यहाँ जो है दक्षिणी ध्रुव इस क्षेत्र में स्थित है तो यहाँ हमेशा मोटी बर्फ की परत जमी रहती है, जहाँ किसी भी प्रकार का स्थायी मानव जीवन जो है वो निवास नहीं करता। और यहाँ पे जो है शोध केंद्र है। तो भारत के भी दो शोध केंद्र है जो कि है मैत्री और दक्षिणी गंगोत्री। अब बात करते हैं जलमंडल की। तो जलमंडल क्या है? तो ये देखिए, जैसे कि आपको फिगर आउट हो रहा होगा कि संतानवे दशमलव दो परसेंट भाग पे महासागर है, जो कि बिल्कुल खारा पानी है, जो पीने योग्य नहीं है। और पीने योग्य पानी कितना है? पॉइंट ज़ीरो थ्री परसेंट पीने योग्य पानी है। इसीलिए कहा जाता है कि जल को जो है वेस्ट नहीं करना होता है। अगर ये पीने योग्य पानी ख़त्म हो गया तो इंसान जीवन भी ख़त्म हो जाएगा। और ये देखिए two point seven seven percent पे क्या है, हिम चादर ढकी हुई है। तो आइए देखिए क्या लिखा हुआ है। तो देखिए जलमंडल, तो पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है। तो पृथ्वी के इकहत्तर परसेंट भाग पे जल है, तो इसलिए नीला ग्रह तो कहा ही जाएगा, क्योंकि जल का कलर जो है वो रिफ्लेक्शन के कारण ब्लू दिखता है। और उनतीस परसेंट भाग पे स्थल है। और जलमंडल में जल के सभी रूप उपस्थित हैं। तो कौन कौन से रूप हुए कि जैसे देखिए बर्फ भी उपस्थित है, जलवाष्प भी उपस्थित है और जल भी तरल रूप में भी उपस्थित है। और इनमें महासागर एवं नदियाँ, झीलें, हिम नदियाँ, भूमिगत जल, वायुमंडल की जलवाष्प सभी सम्मिलित है। पृथ्वी पर पाए जाने वाले जल का संतानवे प्रतिशत भाग, अधिक से भाग जो है वो महासागरों में पाया जाता है। वह इतना अधिक खारा होता है कि बिल्कुल पीने योग्य नहीं रहता। तो ये देखिए तुलनात्मक तुलनात्मक जो अध्ययन है, तो देखिए आपको बॉक्स में सबसे ज़्यादा बॉक्सेस जो है वो एशिया महाद्वीप में दिख रहा होगा। तो सबसे बड़ा कौन हुआ? एशिया हुआ, देन अफ्रीका हुआ, देन नॉर्थ अमेरिका हुआ, देन साउथ अमेरिका हुआ, ठीक है। देन क्या हुआ? Europe, then Australia, then Antarctica, तो सॉरी अंटार्कटिका, देन ऑस्ट्रेलिया. ऑस्ट्रेलिया जो है वो सबसे छोटा महाद्वीप है। तो जो महासागर का जल होता है वो मानव उपयोग में नहीं आ सकता। क्यों? क्योंकि वो बहुत ज़्यादा खारा होता है। और शेष जल का बहुत बड़ा भाग बर्फ़ की परतों में और हिमनदियों में भूमिगत जल के रूप में पाया जाता है। और जल का बहुत कम भाग जो कि अलवण है और पीने योग्य है, मनुष्य के इस्तेमाल में आता है। और यही कारण है कि नीले ग्रह में रहने के बावजूद हम पानी की कमी महसूस करते हैं। अब आइए बात करते हैं महासागर की। तो महासागर जलमंडल का मुख्य भाग है। ये आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और महासागरीय जल हमेशा गतिशील रहते हैं। तरंगे, ज्वार भाटे जो आप ये सब चीज़ें आगे पढ़ेंगे अभी हम, महासागरीय धाराएँ हो गई, महासागरीय जल की तीन मुख्य गतियाँ, तो ये सारी चीज़ें कहाँ पाई जाती हैं? महासागरीय जल में ही पाई जाती हैं। तो बड़े से छोटे के आधार पर क्रमशः पाँच महासागर प्रमुख हैं। तो सबसे बड़ा महासागर है प्रशांत महासागर, देन अटलांटिक महासागर, देन हिंद महासागर, देन दक्षिणी महासागर और फिर आर्कटिक महासागर। तो सबसे बड़ा महासागर कौन सा हुआ? प्रशांत महासागर, और सबसे छोटा आर्कटिक महासागर। तो देखिए प्रशांत महासागर सबसे बड़ा महासागर है और यह पृथ्वी के एक तिहाई भाग पे फैला हुआ है और पृथ्वी का सबसे गहरा भाग मैरियाना गर्त भी यहीं पे स्थित है। और प्रशांत महासागर लगभग क्या है? वृत्ताकार स्थिति में है, ठीक है। और एशिया, ऑस्ट्रेलिया, उत्तर एवं दक्षिणी अमेरिका इसके चारों ओर स्थित है, चित्र में हम देख चुके हैं। और अटलांटिक महासागर विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महासागर है और यह अंग्रेजी भाषा के एस के आकार का है। अभी हम चित्र के माध्यम से भी महासागर सारे देख लेते हैं। और इनके पश्चिमी किनारे पर उत्तर एवं दक्षिण अमेरिका है और पूर्वी किनारे पर यूरोप एवं अफ्रीका है। तो आइए हम मतलब मैप के थ्रू ही देखते हैं ताकि जी चीज़ें जो है वो याद हो जाएं। तो देखिए ये है प्रशांत महासागर, ठीक है। प्रशांत महासागर दिख रहा है आपको और यह पृथ्वी के कितने हैं? एक तिहाई भाग में स्थित है। और सबसे गहरा गर्त जो है मैरियाना गर्त यहीं पे पाया जाता है। और ये कैसा है? वृत्ताकार चक्र में। कैसे? क्योंकि देखिए प्रशांत महासागर आपको यहाँ भी लिख रहा दिख रहा होगा और यहाँ भी दिख रहा होगा। तो पृथ्वी की कौन सी शेप में है? स्फेरिकल शेप में, तो इसलिए ये गोलाकार स्थिति में उपस्थित है। और ऑस्ट्रेलिया, ये देखिए ये जो ऑस्ट्रेलिया है और उत्तर दक्षिणी अमेरिका, ठीक है, ये जो है ये चारों ओर जो है प्रशांत महासागर इसके चारों ओर स्थित है। अब बात कर लेते हैं अटलांटिक महासागर की। तो ये देखिए अटलांटिक महासागर ये एस शेप में है। कैसे एस शेप में है? ये देखिए ये एस शेप में यह महासागर स्थित है, इसलिए इसे एस आकार के महासागर कहा जाता है। और इसके पश्चिमी किनारे पर क्या स्थित है? उत्तर एवं दक्षिणी अमेरिका। देखिए पश्चिमी किनारे पर उत्तर एवं दक्षिणी अमेरिका स्थित है, ठीक है। और जो है पूर्वी किनारे पर यूरोप और अफ्रीका, तो यूरोप और अफ्रीका स्थित है। तो ये जो अटलांटिक महासागर है तो ये क्या है? ये जो है ये तटरेखा से बहुत अधिक दंतुरित है, तो यह जो है अनियमित है, है ना। और दंतुरित तटरेखा प्राकृतिक पोताशय और पतनों के लिए आदर्श स्थिति है और व्यापार की दृष्टि से यह सबसे व्यस्ततम महासागर है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। अगर पूछा जाता है कि सबसे व्यस्ततम महासागर कौन सा है, तो ये क्या है? व्यस्ततम महासागर जो है अटलांटिक महासागर है। क्यों है? क्योंकि यहाँ पे विभिन्न पोताश्रय और पत्तन स्थित है, तो यहाँ पे जो है व्यापार बहुत अच्छा चलता है, इसलिए ये हमेशा बिजिएस्ट रहता है।
अब बात कर लेते हैं दक्षिणी महासागर की। तो दक्षिणी महासागर जो है आर्कटिक महाद्वीप के चारों ओर स्थित है। तो ये देखिए चारों ओर स्थित है दक्षिणी महासागर आर्कटिक महाद्वीप के। और ये जो है आर्कटिक महाद्वीप के उत्तर की ओर 60 डिग्री दक्षिणी अक्षांश तक फैला हुआ है। तो कितने डिग्री अक्षांश तक फैला हुआ है? 60 डिग्री अक्षांश तक फैला हुआ है। अब बात करेंगे आर्कटिक महासागर की। तो आर्कटिक महासागर जो है वो उत्तरी ध्रुव में स्थित है और यह उत्तरी ध्रुव के चारों तरफ फैला हुआ है। और यह जो है प्रशांत महासागर के छिछले जल वाले एक सक्रिय भाग से भी जुड़ा हुआ है, जिसे क्या कहते हैं? बेरिंग जल संधि। तो ये देखिए जो छिछले पोर्शन से जुड़ा हुआ है तो इसे क्या कहते हैं? बेरिंग जल संधि कहते हैं। तो यह जो है उत्तरी महा अमेरिका और उत्तरी तटों तथा यूरेशिया से इसे अलग करता है। तो यहाँ वाला जो पोर्शन है यहाँ क्या है? बेरिंग जल संधि। अब बात करते हैं वायुमंडल की। तो वायुमंडल में देखिए कितनी परतें दिखाई दे रही हैं आपको। पहली परत, दूसरी परत, तीसरी परत, चौथी परत और पांचवी परत। तो जब सबसे नीचे होते हैं क्षोभ मंडल, फिर होता है समताप मंडल, फिर होता है मध्य मंडल, फिर आयन मंडल, फिर बहिर्मंडल। तो जो बारिश वगैरह की घटनाएँ और जो ऑक्सीजन वगैरह, नाइट्रोजन वगैरह पाया जाता है तो वो कहाँ पाया जाता है? क्षोभ मंडल में। समताप मंडल आता है फिर, और समताप मंडल में ही जो है ओजोन की परत पाई जाती है। तो ओजोन की परत का क्या काम होता है? ओजोन की परत का काम ये होता है कि ये जो है सूर्य से आने वाली पराबैंगनी विकिरणों से हमें बचाती हैं। तो ये एक समझ लीजिए ये छतरी के समान कार्य करती हैं, जो कि पराबैंगनी विकिरणों को आने से रोकती हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि पराबैंगनी विकिरणों के आने से क्या होगा, तो इससे जो है वो बहुत कैंसरस नेचर का होता है और इससे जो है त्वचा कैंसर होने की ज़्यादा से ज़्यादा संभावना हो जाती है। तो देखिए हमारी पृथ्वी के चारों ओर गैस की एक परत से घिरी हुई है, जिसे क्या कहते हैं? वायुमंडल। और मैंने बताया है कि आपको कि वायुमंडल में जो है कौन-कौन सी गैसें होती हैं। तो ऑक्सीजन होती है कितने परसेंट? Twenty one percent. Nitrogen होती है सेवेंटी एट परसेंट और carbon dioxide zero point zero three percent. तो ये भी कभी-कभी एग्जाम में पूछ लेता है कि कितने परसेंट क्या क्या है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। तो वायु की यह पतली परत इस ग्रह का महत्वपूर्ण और अटूट भाग है। इसी इसी की वजह से तो है जो यहाँ पे जीवन संभव है और यहाँ हमें वायु प्रदान होती है जिससे हम लोग सांस लेते हैं। और यह वायुमंडल हम लोगों को सूर्य की कुछ हानिकारक किरणों से बचाता है, जो कि मैंने बताया पराबैंगनी विकिरण कहते हैं उसे। और वायुमंडल 1600 किलोमीटर ऊंचाई तक फैला हुआ है और वायुमंडल को उनके घटकों, तापमान और अन्य आधार पर पांच परतों में बांटा गया है, जैसे कि आपको भांति भांति दिख रहा होगा। तो देखिए क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल और बहिर्मंडल। तो जो हमारा वायुमंडल है वो बेसिकली दो जो गैस हैं वो बहुत ज़्यादा होती हैं, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन। तो वायुमंडल मुख्यतः इन्हीं गैसों से बना हुआ है, जो कि साफ और शुष्क हवा का निन्यानवे प्रतिशत भाग है। और आयतन के अनुसार नाइट्रोजन का प्रतिशत अठहत्तर प्रतिशत, ऑक्सीजन का इक्कीस प्रतिशत और दूसरी गैसें जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, आर्गन इत्यादि की मात्रा एक प्रतिशत है।
और ऑक्सीजन सांस लेने के लिए आवश्यक है, जबकि नाइट्रोजन किसके लिए आवश्यक है? नाइट्रोजन प्राणियों की वृद्धि के लिए आवश्यक है और कार्बन डाइऑक्साइड की बहुत कम मात्रा में है। तो कार्बन डाइऑक्साइड का यूज़ क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड का यूज़ जो है वो पौधे करते हैं भोजन बनाने के लिए। तो देखिए ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है, है तो बहुत कम मात्रा में, लेकिन यह जो है पृथ्वी द्वारा छोड़ी गई ऊष्मा को अवशोषित करती है और जिससे पृथ्वी गर्म रहती है और पौधों की वृद्धि के लिए भी आवश्यक है। और ऊंचाई के साथ वायुमंडल का घनत्व में भी भिन्नता आती है और यह घनत्व समुद्री तल पर सबसे अधिक होती है। जैसे जैसे हम ऊपर की ओर जाते हैं यह तेजी के साथ घटता है। तो इससे क्या ज्ञात हुआ, जैसे जैसे ऊपर की ओर जाएंगे तो घनत्व जो है वो घटेगा। ठीक है, तो ये क्या हुआ कि सबसे नीचे यानी कि क्षोभ मंडल में घनत्व सबसे ज़्यादा होता है। आप जानते ही हैं कि पहाड़ों पर पर्वतारोही जो है हवा के घनत्व की कमी होने के कारण सांस लेने में कठिनाई होती है और ऊंचाई पर सांस लेने के लिए उन्हें अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर ले जाना होता है। और जैसे जैसे हम ऊपर की ओर जाते हैं तो तापमान भी घटता है और वायुमंडल पृथ्वी पर दबाव डालता है और यह एक स्थान से दूसरे स्थान पर अलग-अलग होती है। तो कुछ क्षेत्रों कुछ क्षेत्रों में हमें अधिक दाब महसूस होता है और कुछ क्षेत्रों में हमें कम दाब महसूस होता है। तो वायु उच्च दाब से निम्न दाब की ओर बहती है। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि वायु जो है उच्च से निम्न दाब की ओर बहती है और गतिशील वायु को क्या कहते हैं? पवन कहते हैं। तो ये देखिए, ये फिगर आउट हो रहा होगा आपको कि ये देखिए यहाँ पे वायुमंडल है, यहाँ जलमंडल है और ये स्थलमंडल है। तो ये तीनों ही मंडल जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाते हैं जो जीवन यापन करने के लिए। तो देखिए जलमंडल है, वायुमंडल से हमें वायु मिलती है, जलमंडल से हमें जल मिलते हैं, है ना, और स्थल मंडल पे निवास जरूरी होता है। देखिए सारी प्रोसेसिंग थी। देखिए जो वृक्ष हैं वो वृक्ष जो है पानी का एब्जॉर्प्शन करते हैं, फिर वाष्पीकरण द्वारा पानी ऊपर जाता है, बादल बनता है, फिर बारिश होती है, बारिश होती है तो फिर फसल उगती है। बारिश ज़रूरी होता है क्योंकि जो है हमारे यहाँ मानसून को ही फॉलो करते हैं, है ना। तो इन सब चीज़ों के लिए जो तीनों मंडल बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बात कर लेते हैं जीवमंडल। तो जीवमंडल स्थल, जल, हवा के बीच एक ऐसा सीमित भाग है, यह वह भाग है जहाँ जीवन मौजूद है। यहाँ जीवों की बहुत सी प्रजातियां हैं जो सूक्ष्म जीव एवं बैक्टीरिया से लेकर बड़े स्तनधारी के आकार में पाई जाती हैं और मनुष्य सहित सभी प्राणी जीवित रहने के लिए एक दूसरे से तथा जीवमंडल से जुड़े हैं। और जीवमंडल में प्राणियों को मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है, एक है जंतु जगत, एक है पादप जगत में विभक्त किया गया है, है ना। तो पृथ्वी के ये तीनों परिमंडल आपस में पारस्परिक क्रिया करते हैं और एक दूसरे को किसी न किसी रूप में प्रभावित करते हैं। तो उदाहरण के लिए हम समझते हैं कि लकड़ी तथा खेती के लिए वनों को काटा जाता है तो ढलुआ भाग पर मिट्टी का कटाव तेजी से होने लगता है और इसी प्रकार प्राकृतिक आपदाएं जैसे भूकंप और पृथ्वी की पृथ्वी की सतह पर परिवर्तन हो जाता है। तो हाल ही में सुनामी के कारण अंडमान निकोबार द्वीप समूहों के कुछ भाग पानी में डूब गया।
और झीलों और नदियों को दूषित पदार्थों के प्रवाहित होने से उनका जल मानव के इस्तेमाल के लायक नहीं रह गया और यह जल दूसरे जीवों को भी नुकसान पहुंचाता है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। और उद्योगों, तापीय विद्युत संयंत्रों और गाड़ियों का उत्सर्जी पदार्थ वायु को प्रदूषित करता है, जिसमें से कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड वायु का एक महत्वपूर्ण घटक है। लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में वृद्धि के कारण तापमान में वृद्धि हो रही है, जिसे हम क्या कहते हैं? ग्लोबल वार्मिंग, भूमंडलीय तापन। इसलिए भूमंडल, वायुमंडल और जलमंडल के बीच प्राकृतिक संतुलन को बनाए रखने के लिए पृथ्वी के संसाधनों का सीमित उपयोग आवश्यक है। अब आइए इस चैप्टर के क्वेश्चंस देख लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि पृथ्वी के चार प्रमुख परिमंडल कौन-कौन से हैं? तो देखिए, भूमंडल है, जलमंडल है, वायुमंडल है और जीवमंडल है। मैं आपको एक बार और बता दूं कि भूमंडल, जलमंडल, वायुमंडल और जीवमंडल। तो पृथ्वी के प्रमुख महाद्वीप का नाम बताइए। तो ये तो अब आपको याद ही हो गया। देखिए, एशिया महाद्वीप, यूरोप, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका। नेक्स्ट है कि दो महाद्वीपों के नाम लिखिए जो पूरी तरीके से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। तो एक हुआ ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया और दूसरा कौन सा है? अंटार्कटिका, अंटार्कटिका। तो ये पूरी तरीके से दक्षिण में स्थित है। नेक्स्ट बात करेंगे कि वायुमंडल की विभिन्न परतों के नाम। तो पहली परत है क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल और बहिर्मंडल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी को नीला ग्रह क्यों कहा जाता है? तो क्यों कहा जाता है? तो पृथ्वी पर इकहत्तर प्रतिशत भाग पे वाटर है और उनतीस प्रतिशत भाग पे स्थल है। तो जब इकहत्तर प्रतिशत भाग पे वाटर है तो पूरा जो है नीला दिखाई देता है। तो जो है इसीलिए अंतरिक्ष दे, देखने पर नीला दिखाई देगा, तो इसलिए इसे नीला ग्रह कहा जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे कि उत्तरी गोलार्ध को स्थलीय गोलार्ध क्यों कहा जाता है? तो क्यों कहा जाता है कि स्थल का जो बहुत बड़ा भाग है उत्तरी गोलार्ध पे पाया जाता है, इसलिए उत्तरी गो, उत्तरी गोलार्ध को स्थलीय गोलार्ध कहते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे कि जीवित प्राणियों के लिए जीवमंडल क्यों महत्वपूर्ण है? तो जो जीवमंडल है वो स्थल, जल और हवा के बीच एक सीमित भाग है और यह वह भाग है जहाँ जीवन मौजूद है और यहाँ जीवों की बहुत सी प्रजातियाँ पाई जाती हैं। मनुष्य सहित सभी प्राणी जीवित रहने के लिए एक दूसरे तथा जीवमंडल से जुड़े हुए हैं और इसलिए जीवित प्राणियों के लिए जीवमंडल महत्वपूर्ण है। अब आइए कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देख लें। तो पहला क्वेश्चन है, कौन सी पर्वत श्रृंखला एशिया एवं यूरोप को अलग करती है? तो कौन सी अलग करती है? यूराल। नेक्स्ट है, उत्तरी अमेरिका दक्षिणी अमेरिका से कैसे जुड़ा है? तो ये एक स्थल जनसंधि जल संधि से जुड़ा है, जो कि क्या है? पनामा। ठीक है, अब आगे बात करते हैं। तो वायुमंडल में किस गैस का प्रतिशत सर्वाधिक है? तो नाइट्रोजन का 78 परसेंट। नेक्स्ट है कि पृथ्वी का कौन सा भाग ठोस चट्टानों का बना हुआ है? तो कौन सा? थल मंडल। ठीक है, नेक्स्ट है कि सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो ये एशिया महाद्वीप है।
अब बात कर लेते हैं फिलिंग द ब्लैंक्स। तो पहला है कि पृथ्वी का सबसे गहरा भाग डैश प्रशांत महासागर में स्थित है। तो क्या है? मैरियाना गर्त, जो कि कहाँ स्टेब्लिश है? वो प्रशांत महासागर में। नेक्स्ट है डैश महासागर का नाम एक देश के नाम पे रखा गया है, तो हिंद। हिंद जो है वो हिंदुस्तान के नाम पे रखा हुआ है। नेक्स्ट है डैश स्थल, जल और हवा का एक सीमित भाग है जो जीवन के लिए सहायक है, तो क्या है? जीव मंडल। नेक्स्ट है यूरोप एवं एशिया महाद्वीप एक साथ क्या कहलाते हैं? यूरेशिया। यूरेशिया। नेक्स्ट है पृथ्वी पर सबसे ऊंचा पर्वत शिखर क्या है? Mount Everest. कितना मीटर ऊंचा है? आठ हजार आठ सौ अड़तालीस मीटर ऊंचा है। ठीक है, तो यही समाप्त होता है मेरा ये चैप्टर। और कैसा लगा मेरा ये वीडियो ज़रूर आप मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में। मेरे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लाभान्वित हो सकें लोग। और प्लीज़ गाइस, आप वीडियोस देखते हैं, अगर आपको थोड़ा भी पसंद आता है तो please press the like button और सब्सक्राइब के बगल में एक बेल आइकन है उसे भी आप प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं नई वीडियोस डालूँ तो आपको पता चल जाए। Thank you very much.